हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे तमिलनाडु वर्सेस आंध्र प्रदेश के बीच जो मैच होने वाला है। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी। स्मॉल लीग के साथ Grand League की टीम देने वाला हूं और बाय की इंपॉर्टेंट पिक्स आपके साथ शेयर करने वाला हूं, इसलिए वीडियो को स्किप मत करना और एंड तक देखना ताकि आपको एक अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल सके। उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है। पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको सिंपली करना क्या है, वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल के लिंक पे क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा। Then उसको ज्वाइन कर लेना। Grand League में रैंक वन की फोटो लगी होगी। तो एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे कमेंट में जो आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया आपको उसी का यूज़ करना है, तभी आप हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ पाओगे। तो करते हैं आप वीडियो को स्टार्ट। तो यहाँ पे बात की जाए यहाँ पे कि टीम कौन सी स्ट्रांग है कौन सी वीक है और आपको कैसे टीम क्रिएट करनी है, थोड़ी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, तो उनके बारे में डिस्कस करते हैं पहले। डेफिनेटली मैं एक चीज़ जरूर बोलूँगा कि तमिलनाडु की टीम काफ़ी स्ट्रांग है। क्यों स्ट्रांग बोल रहा हूँ, दो रीज़न है। देखो लास्ट ईयर इन्होंने लीग स्टेजेस में यहाँ पे नौ में से नौ मैचेस विन करे थे, एक भी मैच नहीं आ रही थी। और पहला मैच परसों था इनका, वो भी मैच विन करके आ रही है। 289 का टारगेट चेस करना था, वो चेस कर लिया इजीली। और अभी रिसेंट में जो ट्वेंटी ट्वेंटी का जो इंडिया के डोमेस्टिक में सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी होती है उसमें भी जो फाइनल विन करके आ रही है वो है तमिलनाडु की टीम। तो तमिलनाडु की टीम बिल्कुल टॉप पे चल रही है और अभी बहुत अच्छे टच में है और उनके पास काफ़ी अच्छी डेप्थ है बॉलिंग से और बॉलिंग से लेके बैटिंग में। तो यहाँ पे डेफिनेटली फेवरेट्स रहेगी यहाँ पे तमिलनाडु। मान के चलो कि एट्टी ट्वेंटी का रेशियो रहेगा। बाकी तमिलनाडु की आंध्र प्रदेश की टीम में भी दो तीन ऐसे प्लेयर है, अगर वो चल गए तो डेफिनेटली एक टक, टक्कर दे सकते हैं यहाँ पे तमिलनाडु की टीम को। बट फिर भी हम बोलेंगे कि तमिलनाडु की टीम को हम फेवर करके जाने वाले हैं। अब बात करते हैं यहाँ पे कि क्या रह सकती है पॉसिबिलिटी और वेन्यू क्या रहने वाला है। वेन्यू रहने वाला है यहाँ पे जहाँ ये मैच होने वाला है वो होने वाला है यहाँ पे होलकर स्टेडियम इंदौर में। अब इंदौर में होलकर स्टेडियम में मैच होने वाला है। तो यहाँ पे एक्सपेक्टेड स्कोर क्या आप देखो बताता हूँ, परसों ही मैच हुआ है, झारखंड ने यहाँ पे इस ग्राउंड में बताया कितना स्कोर किया, आप मानोगे नहीं, two four two four twenty two. इसमें ईशान किशन ने वन सेवेंटी थ्री स्कोर किया था। तो चार सौ बाईस स्कोर करके आ रही है परसों यहाँ पे झारखंड सेम ग्राउंड में। तो आपको ये डेफिनेटली बात मिलती है कि काफ़ी अच्छा बैटिंग ग्राउंड है, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि दो सौ अस्सी के राउंड आपको स्कोर देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो आपको ये चीज़ देखने वाली मिलेगी इस मैच में। अगर दो तीन विकेट जल्दी करते थोड़ा कम स्कोर बन सकता है, अदरवाइज एक अच्छी खासी बैटिंग पिच और डेफिनेटली यहाँ पे झारखंड ने वो करके दिखाया है।
अब देखो फटाफट से बात करते हैं यहाँ पे कि तमिलनाडु का बैटिंग ऑर्डर क्या रहेगा। अरुण कार्तिक ओपन करने आ रहा है नारायण जगदीशन के साथ। अब देखो रिसेंट में जो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी हुई थी टी ट्वेंटी में, उसमें अरुण कार्तिक भी अच्छी फॉर्म में था और अच्छे टच में नजर आया था। तो ओपन करने वाला है, चाहे इनकी टीम पहले बैटिंग करे या सेकंड बैटिंग करे, अरुण कार्तिक की बैटिंग आने वाली है और टीम बाहर भी नहीं करेगी क्योंकि अच्छे फॉर्म में भी है अरुण कार्तिक और ये Ipl भी खेल चुका, आपको नहीं पता हो तो इसके नाम पे I think इसने एक बार आरसीबी को लास्ट बॉल पे छक्का चाहिए था, शायद इसने तब छक्का मार के जिताया भी था। तो अरुण कार्तिक को मैं टीम में लेके जाने वाला हूँ और यहाँ पे क्यों लोग जाऊँगा उसको रीज़न आपको मैं टीम बनाते हुए बताऊँगा। बाकी यहाँ पे राइट हैंड बैट्समैन है, काफ़ी अच्छी बैटिंग करता है। बाकी यहाँ पे है नारायण जगदीशन, जो कि मैं बोल सकता हूँ कि अपनी ड्रीम फॉर्म में चल रहा है लास्ट सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी से। क्यों बोल रहा हूँ ऐसा मैं? क्योंकि देखो नारायण जगदीशन क्यों अच्छे फॉर्म में चल रहा है, अभी जो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी गई है उसमें मेरे ख्याल से एक आधे ही मैच गया होगा जिसमें जल्दी आउट होगा, नहीं तो इसमें ऑलमोस्ट सारे मैच एंड तक आके जितवाए और यहाँ पे काफ़ी अच्छी बैटिंग करी थी नारायण जगदीशन और लास्ट मैच में भी सेंचुरी करके आ रहा है नारायण जगदीशन। तो बहुत कंसिस्टेंट और बहुत बढ़िया प्लेयर है। बाकी विकेट कीपिंग तो फिलहाल अभी कार्तिक कर रहा है, अदरवाइज विकेट कीपिंग ये भी कर लेता है। और आपको थोड़ा बैकग्राउंड दूँ तो ये सी एस के के लिए लास्ट ईयर आपको याद हो तो सी एस के के लिए Ipl में भी खेला था नारायण जगदीशन। तो नारायण जगदीशन को टीम में लेना ही लेना है, इवन कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी भी आप दे सकते हो। Then आता है यहाँ पे इनका बाबा अपराजित, जो इनकी टीम का मैं बोल सकता हूँ कि बेस्ट ऑलराउंडर है। बाबा अपराजित के साथ मैं जाने वाला हूँ और डेफिनेटली कैप्टनसी जरूर दूंगा मैं अपराजित को, क्योंकि बैटिंग करने वाला फर्स्ट डाउन और दूसरी बात है ओवर करने वाला सात या आठ या नौ या दस कितने भी ओवर कर सकता है, तो बॉलिंग भी करेगा बैटिंग भी करेगा, ऑफ स्पिन बॉलर है और राइट हैंड बैट्समैन है, तो डेफिनेटली टीम में लेके जाने वाला तीनों ही राइट हैंड बैट्समैन है। Then Kartik भी राइट हैंड है, शाहरुख खान भी राइट हैंड है, तो यहाँ पे डेफिनेटली मैं इनके साथ जाने वाला हूँ और डेफिनेटली यहाँ पे मैं अरुण कार्तिक को लेके जाने वाला हूँ, नारायण जगदीशन के साथ जाने वाला हूँ, बाबा अपराजित के साथ जाने वाला हूँ, कार्तिक के साथ चले जाने वाला हूँ, क्योंकि अगर दो विकेट जल्दी करते हैं तो मिडिल ऑर्डर में कार्तिक ही संभालने वाला है और फिनिशिंग का रोल भी कार्तिक ही प्ले कर सकता है और विकेट कीपर है तो कैचिंग और स्टंपिंग के भी पॉइंट मिलेंगे। तो टॉप फोर इंपॉर्टेंट रहेगा, जिसमें से खासकर ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, जगदीशन, अपराजित और दिनेश कार्तिक। बाकी बात करें यहाँ पे शाहरुख खान, जिसको अभी रिसेंट में ही 5.25 करोड़ इतने में परचेस किया है। 5.25 करोड़ में Ipl में एक टीम ने परचेस करा। I think किस टीम ने करा मुझे याद नहीं आ रहा, मे बी शायद पंजाब ने या किसने परचेस करा है। और 5.25 करोड़ को करोड़ में पाँच साढ़े पाँच करोड़ के आसपास में, सवा पाँच करोड़ में शाहरुख खान को परचेस किया है अभी ऑक्शन में, क्योंकि ये काफ़ी अच्छी फिनिशिंग का रोल प्ले करता है और काफ़ी अच्छी हिटिंग करता है। और अभी रिसेंट में ही जो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी गई है उसमें भी इसने एक, एक दो मैचेस में काफ़ी अच्छी इनिंग्स खेली थी, तो पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर लेता। तो मैं शाहरुख खान को तभी लूँगा जब इनकी टीम पहले बैटिंग करेगी तमिलनाडु की, अदरवाइज क्योंकि देखो होगा क्या, अगर आंध्रा की टीम ढाई सौ तक स्कोर करती है तो चांस ये रह सकता है कि टॉप फोर ही जिता के जा सकते हैं।
तो उस केस में बोल रहा हूँ कि आप शाहरुख खान को अपनी टीम में लेना जब इनकी टीम पहले बैटिंग करेगी तमिलनाडु की, ताकि इसकी बैटिंग आने के चांसेस भी रहे। अदरवाइज टॉप फोर इतना स्ट्रॉन्ग है कि आ, अगर दो भी बैट्समैन चल गए तो नीचे वालों की बैटिंग नहीं आने वाली। Then आएगा बाबा इंद्रजीत, जो कि इनका होता है तमिलनाडु प्रीमियर लीग TNPL होता है। जैसे हर स्टेट का अलग अलग लीग्स होते हैं, इसमें तमिलनाडु प्रीमियर लीग होते हैं, उसमें ओपन करा करता था और बहुत बढ़िया बैट्समैन है बाबा इंद्रजीत। बट हमारे लिए इंपॉर्टेंट इतना रहेगा नहीं क्योंकि टॉप प्लेयर हमारे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। बाकी बात करें मुरुगन अश्विन मेरे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। मुरुगन अश्विन के बारे में आपको थोड़ा बता दूँ तो किंग्स इलेवन पंजाब के लिए आपने इसको खेलते हुए देखा होगा, लेग स्पिन बॉलर है और डेफिनेटली मुझे लगता है दस ओवर कंप्लीट करेगा। और मुझे कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेशन था लास्ट में तो चलो विकेट नहीं मिली, बट गट फीलिंग है कि एक या दो विकेट निकाल के आपको देगा। और दूसरी बात करें बैटिंग भी बहुत अच्छी करता है मुरुगन अश्विन, आपको ये भी बताया तो बैट्समैन भी बहुत अच्छा है मुरुगन अश्विन। बाकी बात करें यहाँ पे मैं आर एस किशोर के बारे में बात करें तो आर एस किशोर को मैं एक चीज़ बताऊँगा, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, इस साल तो नहीं बट लास्ट ईयर जो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी रही थी ना टी ट्वेंटी वाली, उसमें सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाला बॉलर कौन था, आर एस किशोर। और left arm orthodox spin bowler है, तो spin bowler left arm orthodox का मतलब होता है लाइक जडेजा को जैसे आपने बॉलिंग करते हुए देखा होगा वैसे ही करता है और बहुत अच्छा बॉलर है साई किशोर। अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करे या बाद में बैटिंग करे, मैं इन दोनों स्पिन ऑप्शन के साथ जाने वाला हूँ, मुरुगन अश्विन और आर एस किशोर को। बाकी यहाँ पे है एम सिद्धार्थ, जिसने अभी रिसेंट में जो फाइनल मैच जीती थी ना सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में आ, ये तमिलनाडु, उसमें इसने फाइनल मैच में चार विकेट लिए थे। तो Grand League की पिक बनेगा आपके लिए एम सिद्धार्थ। और एम मोहम्मद डेथ में बॉलिंग करने वाला, डेथ का ओवर का मतलब होता है चालीस से पचास ओवर के बीच में, जहाँ टीम हिट करने के लिए जाते हैं विकेट मिलने के चांस हाई रहते हैं, तो वहाँ ये बॉलिंग करने वाला है एस सोनू यादव और अश्विन के साथ मिलके, और सिद्धार्थ भी कर सकता है। बाकी यहाँ पे एस सोनू यादव ठीक ठाक है बट ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट स्टिल अपने सात आठ ओवर डालते हुए नजर आ सकता है। मोहम्मद दस ओवर करेगा और सिद्धार्थ अभी रिसेंट में चार विकेट लेकर फाइनल में, इन दोनों को मैं टीम में डेफिनेटली लेने वाला हुई हूँ। बाकी अगर आप बैटिंग सेक्शन में और बॉलिंग सेक्शन में अगर आप चेक करोगे तो सोनू यादव आपको देख रहे हैं नौ से फास्ट बॉलर है, दस ओवर डालते हुए नजर आ सकता है। बाकी मोहम्मद है, आ, सोनू यादव क्या डेथ ओवर से बॉलिंग करने वाला है, डेथ ओवर का मतलब बता चुका हूँ मैं। बाकी यहाँ पे है साई किशोर और मुरुगन अश्विन, दोनों से मुझे दस दस ओवर एक्सपेक्टेशंस है और दोनों को टीम में मैं लेके जाने वाला हूँ। बाकी सिद्धार्थ Grand League के लिए, क्योंकि फाइनल जो रहा था उसमें चार विकेट निकाल के आ रहा। बाकी शाहरुख खान ऑलराउंडर का रोल प्ले कर सकता है, एक आधा ओवर एक दो ओवर डाल के। बाकी बाबा अपराजित को भी हम टीम में ले सकते हैं, क्योंकि बाबा अपराजित बैटिंग के साथ बॉलिंग करते हुए नजर आ सकता है। और ये तो तीन ओवर करे लास्ट मैच में, अदरवाइज से पूरे सात ओवर आठ ओवर दस ओवर भी कर सकता है बाबा अपराजित। तो देखते हैं कितने ओवर टीम करवाती है। ऑफ स्पिन बॉलर है, तो ये फास्ट बॉलर है, ये फास्ट बॉलर है, ये फास्ट स्पिन बॉलर है, ये spin bowler Siddharth I think fast है। और सिद्धार्थ के बारे में तो बॉलिंग में आपको ऑप्शन बॉलिंग में बताया तो कौन क्या कर, रोल प्ले कर सकता है। यहाँ पे ये फास्ट बॉलर है, ये फास्ट बॉलर है, ये left arm orthodox spin bowler है, ये भी left arm orthodox spin bowler है, ये लेग स्पिन बॉलर है, ये off off break और ऑफ स्पिन बॉलर है और ये है ऑफ स्पिन बॉलर। तो यहाँ पे जो डेथ में बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे आपको सोनू यादव, एम मोहम्मद और यहाँ पे रह सकता है मुरुगन अश्विन। ये तीन प्लेयर आपको डेथ ओवर्स में बॉलिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। अब आते हैं यहाँ पे आंध्र प्रदेश की टीम के ऊपर। तो आंध्र प्रदेश की टीम क्या रहने वाली है, क्रांति कुमार आपको ओपन करते हुए नजर आ सकता है, बट इतना बड़ा और इतना कंसिस्टेंट प्लेयर नहीं है, तो शायद इसको मैं इतनी प्रेफरेंस दूंगा नहीं। अगर टी ट्वेंटी टाइप मैच होता तो शायद मैं प्रेफर कर सकता शॉर्ट गेम में, बट एक बड़े गेम में पचास ओवर जैसे लीग मतलब टूर्नामेंट है, मैं इसको शायद इतना प्रेफर ना करूँ। क्रांति कुमार भले ही ओपन करना है, बट मेरे को एक भरोसेमंद प्लेयर नहीं लगता, तो इसलिए मैं इसको ड्रॉप करने वाला, इसको नहीं लेने वाला। बाकी है अश्विन हेब्बर। देखो अश्विन हेब्बर लास्ट मैच चलो भले ही फ्लॉप गया, बट मैं एक चीज़ बता दूँ इसके बारे में। देखो एक तो ये ओपन करेगा, प्लस हनुमा विहारी और यहाँ पर रिक्की भुई के बाद इनकी टीम में अगर कोई सबसे बढ़िया बैट्समैन है तो वो रहेगा यहाँ पे अश्विन हेब्बर। और दूसरी सबसे बड़ी बात है कि लास्ट मैच में इसने बॉलिंग नहीं करी और ये बॉलिंग भी करता है, तो किसी को ये बात पता नहीं, तो इस बात का फ़ायदा उठा के हम टीम में लेके जाएंगे यहाँ पे अश्विन हेब्बर को। तो मैं अश्विन हेब्बर के साथ जाने वाला हूँ। हनुमा विहारी आपको याद ही होगा, इंडिया के लिए टेस्ट मैच खेलता है और टेस्ट मैच अभी ऑस्ट्रेलिया में अच्छी परफॉर्मेंस करके आ रहा है, ड्रॉ करवा के आ रहा है, राइट हैंड बैट्समैन है और पार्ट टाइम बॉलिंग करता है स्पिन। और इसको तो लेना ही टीम टीम में जरूरी है। हम हनुमा विहारी को चाहे टीम पहले बैटिंग करे, सेकंड बैटिंग करे और इस बॉलिंग भी करेगा, तो इसके साथ मैं जाने वाला हूँ हनुमा विहारी के साथ। पार्ट टाइम बॉलिंग भी करेगा और लास्ट मैच में इसने बॉलिंग भी करी है, तो हनुमा विहारी इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी यहाँ पे है एन कुमार रेड्डी। एन कुमार रेड्डी भी एक अच्छा बैट्समैन है, बट अगर आप कंपैरेटिवली बात करो तो यहाँ पे जो टॉप थ्री बैट्समैन की टीम में रहने वाले हैं, एक हेब्बर है, एक विहारी है, then Ricky भुई है। और इनका अगर थोड़ा कोई अच्छी बैटिंग करता है तो वो है एन कुमार रेड्डी। तो एन कुमार रेड्डी को भी ट्राई करने वाले हैं, क्योंकि अभी आपको बैटिंग के साथ पार्ट टाइम बॉलिंग करते हुए नजर आएगा। तो ये सारे बैटिंग प्लस बॉलिंग करते हैं, दोनों के तीनों के दोनों के दोनों रोल प्ले करते हैं, अश्विन हेब्बर हो या फिर हनुमा विहारी हो या फिर नीतीश कुमार रेड्डी हो। और ये है मीडियम फास्ट बॉलर, ये है स्पिन बॉलर और ये है मीडियम फास्ट बॉलर। बाकी आता है उनका कैप विकेट कीपर जो है रिक्की भुई, और लास्ट में सेंचुरी करके आ रहा है। और I think आपको थोड़ा रिवाइंड करवाऊँ तो ये सनराइजर्स हैदराबाद के लिए, एस आर एच के लिए Ipl में खेल चुका है रिक्की भुई और बहुत एक्सपीरियंस प्लेयर है, डोमेस्टिक लेवल में बहुत बड़ा नाम है और लास्ट में सेंचुरी करके भी आ रहा है, तो कॉन्फिडेंस भी अप होगा। तो इनकी टीम में बता दिया मैंने, हेब्बर, विहारी, रेड्डी और भुई चार इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। बाकी बात करें करण शिंदे, ठीक है, बट मे बी इतना इंपॉर्टेंट रहेगा नहीं, क्योंकि ऑलरेडी मैं ट्राई करने वाला हूँ सात चार का कॉम्बिनेशन बनाऊँ, सात प्लेयर तमिलनाडु के लो या फिर चार प्लेयर मैं लूँगा आंध्रा के, या फिर छः प्लेयर तो एटलीस्ट मैं तमिलनाडु के लेने वाला हूँ। बाकी गिरिनाथ रेड्डी जो बैटिंग, ये भी एक अच्छा ऑलराउंडर है और आपको इसको Grand League में ट्राई करना है, स्मॉल लीग में इतना प्रेफर ना करो। बट और आता है यहाँ पे Shoaib Mohammad Khan, off spin ball डालेगा और यहाँ पे डेफिनेटली आपको बैटिंग से थोड़ा फिनिशिंग का रोल प्ले करते हुए नजर आएगा। तो ये फास्ट बॉलर है, ये ऑफ स्पिन बॉलर है। और यहाँ बात करें यहाँ पे एच एच शंकर रेड्डी, ये भी फास्ट बॉलर और ये डेथ में बॉलिंग कर सकता है चालीस से पचास ओवर के बीच में, जहाँ विकेट मिलने के चांस होते हैं, तो उसको टीम में जरूर ट्राई करना। अब जब इनकी टीम फर्स्ट बॉलिंग करेगी और तमिलनाडु की टीम पहले बैटिंग करेगी, तो इसको जरूर ट्राई कर सकते हो टीम में रेड्डी को। बाकी आता है एस आशीष।
जो कि इतना इंपॉर्टेंट रहेगा। Then यहाँ पे रहेगा सी स्टेफन, जो इनकी टीम का मेन और सबसे बेस्ट फास्ट बॉलर है। ये लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर है, काफ़ी अच्छा बॉलर है। उसको वह most of the time wicket of निकालते हुए देखता तो यहाँ पे रेड्डी के साथ डेथ ओवर से बॉलिंग कर सकता है चालीस से पचास ओवर के बीच में, जहाँ विकेट मिलने के चांसेस रहते हैं। तो ध्यान रख के चलना। आ, तो मैंने बता दिया आपको ऑलमोस्ट सारी चीज़ें कि यहाँ पे कौन सा प्लेयर का क्या रोल है। और बाकी बॉलिंग में देखें तो यहाँ पे स्टीफन दस ओवर करने वाला है, यहाँ पे रेड्डी दस ओवर करेगा। बाकी शोएब मोहम्मद फिनिशिंग का रोल बैटिंग में करने वाला, प्लस यहाँ पे अपने ओवर करने वाला है दस ओवर तक एक्सपेक्टेड स्पिन बॉलर है यहाँ पे, याद रखना मोहम्मद खान को। बाकी यहाँ पे है Reddy medium fast bowler plus lower down the order allrounder का रोल प्ले कर सकता है। बाकी रेड्डी है फर्स्ट है, सेकंड डाउन बैटिंग करने आएगा और यहाँ पे डेफिनेटली आपको मैं बोल सकता हूँ कि पार्ट टाइम एक दो तीन ओवर कर सकता है, बाकी ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं है। बाकी बिहारी सबसे बेस्ट बैट्समैन की टीम कराएगा क्योंकि इंडिया को रिप्रेजेंट करता है टेस्ट मैच में, क्लासिक प्लेयर और स्लो खेलने वाला प्लेयर है, तो अपनी टीम में रख के जाना। बाकी आशीष मेरे इंपॉर्टेंट रहेगा नहीं। तो फिलहाल मैं सब कुछ ध्यान में रखते हुए और सब चीज़ को मतलब कंसीडर करते हुए आपके लिए एक बैलेंस टीम बनाने की कोशिश करी। उसमें मेरे क्रेडिट भी पूरे यूटिलाइज हो गया और यहाँ पे डेफिनेटली आपको बताया तो रीजन हेल्पर को लेने का। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में तो आँख बंद करके आपको कार्तिक लेना, क्योंकि ये दो ऑप्शन खेले ही नहीं और मेरे इंपॉर्टेंट भी रहेंगे अगर खेलते भी हैं तो। बाकी यहाँ पे बात करें, यहाँ पे मैं गया हूँ जगदीशन के साथ, बिहारी के साथ, रिकी भुई के साथ और दो डिफरेंट ऑप्शन पिक किया मैंने, एक कार्तिक और अश्विन हैबर जो कि एक ऑलराउंडर है। लास्ट में तो चलो बॉलिंग नहीं करी पर बॉलिंग करता है और विकेट टेकर बॉल विकेट भी निकालता है। प्लस बात करें अरुण कार्तिक, अगर खास करते तमिलनाडु की टीम पहले बैटिंग कर सेकंड सेकंड बैटिंग करती है तो मैं अरुण कार्तिक को लेने वाला हूँ। अदरवाइज मैं अरुण कार्तिक की जगह यहाँ पे शाहरुख खान के साथ जा सकता हूँ अगर तमिलनाडु की टीम पहले बैटिंग करती है। तो फिलहाल मैं यहाँ पे अरुण कार्तिक को पिक कर रहा हूँ, अश्विन हैबर को ट्राई कर रहा हूँ। बाकी आप चाहो तो यहाँ पे कार्तिक की जगह शाहरुख खान के साथ जा सकते हो, बट दिक्कत यह है तमिलनाडु की टीम सेकंड बैटिंग करेगी तो शायद मैं इसको ना लूँ, क्योंकि देखो टॉप ऑर्डर चलेगा तो फिर शाहरुख खान की बैटिंग नहीं आएगी, क्योंकि अरुण कार्तिक ओपन करा, अरुण कार्तिक की आएगी आएगी। बाकी इंद्राजीत का रोल बैटिंग ऑर्डर नीचे और मे भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, और यहाँ पे शाहरुख खान ही मुझे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नजर आता है। बाकी क्रांति कुमार है बट मे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जितना अश्विन हैबर इंपॉर्टेंट है। अश्विन हैबर ध्यान रखना, चलेगा तो बड़ी इनिंग खेलेगा। बाकी मैंने लिया बाबा अपराजित को और Mohammad Khan Grand League pick. यहाँ पे है एन कुमार रेड्डी को लिया जो फर्स्ट डाउन बैटिंग करेगा, प्लस दो तीन ओवर कर सकता है, और यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में सिर्फ दो ही प्लेयर ट्राई करें हैं। बाकी मैंने लिया यहाँ पे आर साई किशोर जो दस ओवर करेगा, left arm orthodox bowler, left arm right arm right arm spin bowler, leg spin bowler. बाकी तीसरा मैंने तमिलनाडु का ही लिया आर सोनू यादव। अगर मैंने ये सोच के टीम बनाई है कि इनकी टीम पहले बॉलिंग करेगी तमिलनाडु की और सेकंड बैटिंग करने वाली है यहाँ पे आंध्रा की टीम, तो ध्यान रखना, मतलब पहले बैटिंग करेगी यहाँ पे ये और पहले बॉलिंग करेगी ये, मतलब सेकंड बैटिंग करेगी तमिलनाडु की टीम, तो हमारे लिए ये टीम बैलेंस और अच्छी बन सकती है। बाकी अगर तमिलनाडु की टीम पहले बैटिंग करती है तो डेफिनेटली आप इसकी जगह शाहरुख खान को पिक कर सकते हो, और यहाँ पे फिर आप ले पाओगे यहाँ पे स्टीफन को इसकी जगह पे, तो फिर आप एक चेंज मारो तो ये कर सकते हो और अपनी टीम में भी ये चेंज कर सकते हो। बाकी ये टीम सोच के आप तब तैयार कर सकते हो अगर यहाँ पे इनकी टीम पहले बैटिंग करती है यहाँ पे तमिलनाडु की। अगर तमिलनाडु की सेकंड करती हो तो यहाँ पे मैं इसकी जगह फिर इसको ले लूँगा और फिर शाहरुख खान की जगह मैं यहाँ पे इसको ले लूँगा। तो कैप्टनसी, वाइस कैप्टनसी और बॉलिंग में देखोगे तो एक प्लेयर जिसको मैं लेना चाहता हूँ, अगर क्रेडिट होता मैं सोनू यादव की जगह जरूर लूँगा, वो रहेगा मेरे लिए एम मोहम्मद। बट मेरे पे कितने क्रेडिट अवेलेबल हैं तो मैं यहाँ पे इसके साथ जा रहा हूँ सोनू यादव के साथ। बाकी जी रेड्डी और इनको आप जब तमिलनाडु की टीम पहले बैटिंग करेगी तब ट्राई कर सकते हो। तो फिलहाल मैंने जो टीम बनाई ये बनाई, कैप्टनसी दी है मैंने यहाँ पे बाबा अपराजित को, कैप्टन वाइस कैप्टनसी दी है मैंने यहाँ पे नारायण जगदीशन को। आपके पास जो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन है तो डेफिनेटली दो बड़े ऑप्शन अवेलेबल है। अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है कि तमिलनाडु की तो वाइस कैप्टनसी दे सकते हो यहाँ पे कार्तिक को, और यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है हनुमा विहारी जो कि इंटरनेशनल प्लेयर है इंडिया का। बाकी बात करें यहाँ पे Grand League की टीम आपके लिए मैंने ये क्रिएट करी है, तो Grand League की टीम आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने क्या टीम क्रिएट करी है, विहारी, भुई, हेबर और इसको रखकर बॉलिंग में मैंने चार बॉलिंग ऑप्शन इनके लिए ट्राई करे हैं और चारों के चारों बॉलर मैंने तमिलनाडु के लिए। और ये क्या सोच के टीम बनाई है कि तमिलनाडु की टीम पहले बॉलिंग करेगी और बाद में बैटिंग करेगी तो उनका टॉप ऑर्डर रन मारेगा। तो यहाँ पे मैंने ये सोच के टीम बनाई है, Grand League की टीम वन है। तो अब Grand League की टीम टू ये रहेगी मेरे अकॉर्डिंग। आप देख सकते हो यहाँ पे जिसमें मैंने क्या करा है, ये सोचा है तमिलनाडु की टीम अगर पहले बैटिंग करेगी तो क्या रोल रह सकता है। यहाँ पे जगदीशन को लिया, शाहरुख खान को लिया, विहारी को लिया, इसको लिया, यहाँ पे स्टीफन और रेड्डी दो बंदों को ट्राई करा है। और आप थोड़ा डिफरेंट और जाना चाहते हो तो एक चेंज और कर सकते हो। यहाँ पे मैं एक चेंज करने वाला हूँ और वो रहने वाला है मेरे लिए यहाँ पे इस रेड्डी की जगह मैं लेने वाला हूँ मोहम्मद को। तो ये मेरी Grand League की टीम टू रहेगी और एक खास कर से जब तमिलनाडु की टीम पहले बैटिंग करेगी। और मैंने कैप्टनसी दी यहाँ पे बाबा अपराजित को, वाइस कैप्टनसी दी मैंने कार्तिक को। आप चाहो तो यहाँ पे विहारी और नारायण जगदीशन के साथ जा सकते हो। और अगर तमिलनाडु के बॉलर्स को ट्राई करना, बॉलर्स में से अगर तमिलनाडु के किसी को ट्राई करना तो आप कर सकते हैं यहाँ पे आर साई किशोर और मुरुगन अश्विन को captaincy vice captaincy grand league में। अब आते हैं बाई की पिक के ऊपर। देखो मेरे अकॉर्डिंग यार देखो एक चीज़ रह सकता है कि बाबा अपराजित अगर मैं बोलता हूँ सात आठ ओवर कर जाए और यहाँ पे आ, दो विकेट निकालता है या एक विकेट भी निकाल जाए और टॉप ऑर्डर बैटिंग करेगा और इसका टॉस से कोई फर्क पड़ने वाला है नहीं कि चाहे टीम पहले बैटिंग करे सेकंड बैटिंग करे, ये फर्स्ट डाउन बैटिंग कर रहा है ऑलमोस्ट बैटिंग आ ही जाएगी और बॉलिंग भी आ, तो आ, कर ही लेना चाहिए सात से आठ ओवर। तो इसलिए मैं आपको मीडियम पिक में बाबा अपराजित बोल सकता हूँ कि सत्तर पॉइंट दे सकता है अगर दो विकेट मान के चलो कि लेता है और डेफिनेटली और पच्चीस तीस चालीस रन या उससे ज़्यादा करता है तो डेफिनेटली आपको बहुत बढ़िया प्रॉफिट दे सकता है बाबा अपराजित। और जो बाकी ऑप्शन है उनको मैंने लेस में रखा है, लिखा हुआ है मैंने बीच में गैप लिख के लेस, इसको रखा है मीडियम, इसको रखा है लेस। यहाँ पे लेस में मैंने कार्तिक को इसलिए रखा है कि देखो कार्तिक अभी तो टॉस का पता ही नहीं हमें कि कौन टीम कौन पहले बैटिंग करेगी कौन बॉलिंग करेगी। तो डेफिनेटली कार्तिक देखो विकेट कीपिंग कर रहा है, अगर डेफिनेटली मान के चलो कि अगर तमिलनाडु की टीम पूरी मतलब आंध्र प्रदेश की टीम पूरी अलाउड भी होती है तो कार्तिक विकेट कीपिंग में दो तीन कैचेस तो करेगा, तो चौबीस पॉइंट वैसे कार्तिक को मिल जाएंगे। और चौबीस पॉइंट के मिलने के साथ अगर बैटिंग में अगर ये चालीस रन भी करता है तो ऑल ओवर आपको प्रॉफिट सकता है। बाकी मुरुगन अश्विन दो ओवर दो ओवर दो विकेट लेते ही प्रॉफिट देगा। यहाँ पे साई के साथ सेम रोल है, स्पिन बॉलर है इसलिए मैं थोड़ा प्रेफर कर रहा हूँ, ये दो विकेट दो दो विकेट लेते ही प्रॉफिट देंगे। इनको मैंने लेस में पिक करा है। बाकी आप लेस मैंने मतलब इनका थोड़ा कम क्वांटिटी बाय कर सकते हो, इसकी थोड़ी ज़्यादा कर सकते हो, इनको मैंने इसलिए लिखा है। बाकी मोहम्मद भी ऐसे फिनिशिंग का रोल प्ले कर सकता है। आर सोनू यादव है, आर सोनू यादव को चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो, मोहम्मद करा सकते हो। पर यहाँ पे बॉलिंग में मुझे दो जो अच्छे ऑप्शन लगते हैं यहाँ पे, अश्विन और साई को ले सकते हो। बाकी एक ही प्लेयर जो मुझे नज़र आता है अच्छा उनकी टीम से, इधर क्या कहते हैं आंध्र प्रदेश की टीम से मेरे ख्याल से हनुमा विहारी रहेगा, क्योंकि ऑलराउंडर का रोल प्ले करने वाला, प्लस इंडियन इंटरनेशनल टीम का प्लेयर है, तो एक्सपीरियंस भी अच्छा है, तो मैं हनुमा विहारी को थोड़ा लेस में ट्राई कर सकता हूँ। एक लौता आंध्र प्रदेश का प्लेयर है, बाकी यहाँ से मीडियम ही है और इनकी क्वांटिटी कम बाय कर सकते हो, इसकी थोड़ी ज़्यादा कर सकते हो। बट ध्यान रखना मीडियम लिखा मैंने, इतनी भी ज़्यादा नहीं बोली है, ध्यान रखना, आ, क्योंकि बॉलिंग में सिर्फ तीन ओवर डालते लास्ट मैच में, अगर सात आठ ओवर डालता दो विकेट लेता तब जाके अच्छा प्रॉफिट दे सकता है, दो विकेट लेते। तो आई थिंक सारे पॉइंट्स कवर कर दिए, हर चीज़ कवर करने की कोशिश करिए। तो वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब का रेड बटन नीचे दिखाई दे रहा होगा उसको दबा देना और घंटी दबाना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले आए जब भी वीडियो अपलोड करूँ। दोस्तों और फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कर सकते हो। कमेंट में कोई भी क्वेश्चन पूछा मैं रिप्लाई करूँगा जब भी रीड करूँगा। टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करना है, वीडियो के नीचे जहाँ कमेंट करते हो वहाँ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा। जैसे आप हमारे टेलीग्राम चैनल के लिंक पे क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन उसको ज्वाइन कर लेना। Grand League में रैंक वन की फोटो लगी होगी। तो एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए, वीडियो के नीचे कमेंट में जो आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है आपको उसी का यूज़ करना है, तभी आप हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल चैनल के साथ जुड़ पाओगे। तो मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।